Saint Lucia Kings के सामने होगी जमाइका थलाइवास की team और ये मुकाबला है cpl का eliminetor. जी हां, आपको बता दूं, जो team जीती वो जाएगी क्वालिफायर 2 में, जो team हारी वो जाएगी घर। हाँ जी घर, क्योंकि यहाँ पे जो है आ, अब इस मुकाबले में, अब इस cpl में जो है आप कह सकते हैं कि रोमांचकता अपनी चरम की ओर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। खैर अभी तक का यहाँ पे क्या सिलसिला रहा है वो मैं आपको बता देता हूँ। सेंट लूसिया किंग 10 मैचेस खेले हैं, 4 में इनको जीत मिली है और इनके अंक हैं 9, क्योंकि आ, कुछ मैचेस रद्द भी रहे थे। इसके अलावा 10 अंक हैं इनफैक्ट, यहाँ पर 2 मैचेस रद्द रहे थे इनके। लेकिन अगर आप आएंगे यहाँ पर जमाइका थलाइवाज की team की तरफ, 10 मुकाबले खेले हैं, जीत इनको भी 4 मिली है, लेकिन इनका एक मैच रद्द रहा था, not result रहा था, इस कारण से इनके अंक 9 हैं और ये 3 और 4 पे महज इनकी रैंकिंग है। अब इन दोनों के बीच eliminetor होने वाला है, जो जीता वो जाएंगे क्वालिफायर 2 में, जो qulifire 1 में हारेगा उससे भिड़ने के लिए, और जो हारा वो अपने घर जाएगा। लेकिन हम आपके साथ जुड़े हैं और इस मुकाबले की बनाएंगे एक शानदार सी यहाँ पे team, जो कि आप ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों में यहाँ पर यूज कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि आपको हमारे टेलीग्राम पे जुड़ना है। टेलीग्राम का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एट the same time आपको यहाँ पर जो है कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ भी लिंक मिल जाएगा। तो चलिए अब बिना वक्त को जाया के आगे बढ़ते हैं और बनाते हैं एक शानदार सी team. आते हैं यहाँ पर विकेट कीपर की तरफ और सेमार ब्रुक्स, खिलाड़ी नाम सुना होगा आपने, और यहाँ पर जो है सेमार ब्रुक्स एक अच्छे विकल्प हो सकते हैं, बढ़िया काम यहाँ पर करके दिखा सकते हैं। लेकिन ऑनेस्टली यहाँ पर इनको बैक करना है या नहीं करना है, क्या जॉनसन चार्ल्स ज्यादा बेहतर विकल्प है? मैं शायद जॉनसन चार्ल्स के साथ जाऊंगा, because reason बस एक है कि जॉनसन चार्ल्स जो है वो बड़े शॉट्स ज़्यादा खेलते हैं और ज़्यादा अच्छे यहाँ पर टी ट्वेंटी क्रिकेटर हैं। नो डाउट कि मैं आ, मैं डिसरेस्पेक्ट नहीं कर रहा कहीं से भी सेमार ब्रुक्स की, लेकिन ओडीआई मुझे ज़्यादा अच्छे खेलते हुए नजर आते हैं। टी ट्वेंटी में मैं शायद उतना ज़्यादा तवज्जो नहीं देता हूँ, हालांकि कुछ अच्छी पारियां जरूर आई है cpl में, तो आपकी मर्जी है, मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, लेकिन मैं यहाँ पे जॉनसन चार्ल्स के साथ जा रहा हूँ। बल्लेबाज की तरफ चलते हैं। अब यहां पर देखिए एलेक्स हेल्स हैं, यहां पर कहीं ना कहीं ब्रैंडन किंग आपको नजर आएंगे। भानुका राजपक्षा, वैसे अच्छा नहीं जा रहा था इनका सीजन, लेकिन पिछले मुकाबले में जो तबाही तबाही मचाई थी इन्होंने यार, कमाल कर दिया था। तो इनके ऊपर भी निगाहें अब तो रखना बनता है, because पिछले मुकाबले में काफी यहाँ पर बढ़िया पारी खेल कर आए हैं। कॉलिन मुनरो, सीन विलियम्स, बहुत ज्यादा अच्छे अच्छे नाम नजर नहीं आ रहे। सॉन विलियम्स के साथ आप जा सकते हैं, because Sean Williams में काबिलियत है, अच्छी बल्लेबाजी करके दिखाते हैं। और शुरुआत cpl की बड़ी अच्छी हुई थी, फिर उसके बाद इनका फॉर्म थोड़ा सा लड़खड़ा आ गया, तो वो भी एक रीजन है। तो बल्लेबाजों में एलेक्स हेल्स को मैं बैक कर रहा हूं, मैं बैक कर रहा हूं ब्रैंडन किंग को, दो रिलायबल नेम है। अब इसके अलावा एक बल्लेबाज अगर मैं किसी को बैक करना चाहूं वो मुनरो भी हो सकता है, राजपक्षा भी हो सकता है और सॉन विलियम्स भी हो सकता है, लेकिन अभी के लिए मैं होल्ड पे रखता हूं इन तीनों को। मैं team के कॉम्बिनेशन को देख के एक खिलाड़ी बैट्समैन में पिक करूंगा। अभी ऑलराउंडर की तरफ आता हूं, इमाद वसीम, क्या सीजन जा रहा है यार इस खिलाड़ी का, और क्यों ना जाए जब आपको बल्लेबाजी में नंबर 4 पे भेजा जा रहा है। मतलब cpl में इतना भरोसा किया जा रहा है इमाद वसीम की बैटिंग पे जितना पाकिस्तान नहीं करता इनकी बैटिंग पे। तो यार इमाद वसीम काफी बढ़िया कर रहे हैं और नंबर 4 पे बल्लेबाजी करते हुए नजर आते हैं, गेंदबाजी के साथ विकेट ले जाते हैं, तो इनको जरूर याद रख लीजिएगा team में। रोशन चेज को बैक कर लीजिएगा, गेंदबाजी से बहुत ज्यादा प्रेफरेबल मैं नहीं रखता इनको यहाँ पे in T twenty cricket in CPL, but yes experience काफी होल्ड करते हैं और जितना एक्सपीरियंस है इनका, इनके पास I guess एक दो विकेट ले सकते हैं, साथ में बल्लेबाजी तो यहाँ पर cpl में इनकी यहाँ पर जानी मानी है, तो इनको रख लेते हैं। अब आप रजा को रखना चाहेंगे या नहीं चाहेंगे? अब रजा के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे ठीक ठाक से परफॉर्मेंसेज आए हैं, लेकिन वही बात है कि कुछ अच्छी पारियां आई हैं तो कुछ खराब पारियां भी आई हैं। फिलहाल के लिए ऑलराउंडर है तो बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों यहाँ पर अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी, इनको रख लेते हैं। फेबियन एलन, इसके अलावा मुझे और भी पेरी उतने ज्यादा अच्छे विकल्प नहीं लग रहे, तो तीन ही ऑलराउंडर के साथ मैं जा रहा हूँ। सिकंदर रजा, रोस्टन चेज, इमाद वसीम, इन तीनों को हमने बैक कर लिया। अब आते हैं गेंदबाजों की तरफ। गेंदबाजों में मोहम्मद आमिर लाजवाब लाजवाब फॉर्म में नजर आ रहे हैं, मैच दर मैच इन्होंने प्रभावित किया है, कमाल की यहाँ पे गेंदबाजी करते हुए नजर आ रहे हैं, इनको बैक करते हैं। अल्जारी जोसेफ अपने ऊंचे लंबे कद का फायदा उठा दे, काफी बढ़िया यहाँ पर गेंदबाजी करते हुए नजर आते हैं, विकेटें लेते हुए नजर आते हैं, इनको यहाँ पर रख लेते हैं team में। साथ में यहाँ पर क्या team में आ, सलमान इरशाद को यहाँ पर बैक किया जा सकता है, एक बड़ा नाम यहाँ पे बढ़िया काम करके दिखा सकते हैं और थोड़े से यहाँ पे पंट भी हो जाएंगे because पिछले दो मैचेस से नहीं खेल रहे थे, because आपको पता है कि यहाँ पर इनको बुला लिया गया था। अब अवेलेबल है या नहीं है उसमें मुझे थोड़ा सा सस्पेंस है, तो इसलिए मैं अभी नहीं लेके चल रहा, लेकिन एक बार प्लेइंग इलेवन आने के बाद अगर अवेलेबल होंगे, क्योंकि अभी अवेलेबल नहीं थे, इनको बुला लिया गया था पाकिस्तान, इस कारण से यहाँ पर जो है पिछले दो मैचेस ये नहीं खेले हैं cpl में, तो इस कारण से अगर ये अवेलेबल हो जाएंगे तो मैं रखूंगा, मेरे वन ऑफ फेवरेट है और पंट मैं इन पे लेना पसंद करता हूं, तो इस कारण से अभी के लिए मैं यहाँ पर सिर्फ दो ही के साथ जा रहा हूँ गेंदबाजों में, और मैं उससे ज्यादा यहाँ पर जो है भरोसा नहीं करना चाह रहा। वैसे क्रिस ग्रीन पे आपकी मर्जी है, ऑलराउंडर है, हालांकि गेंदबाजी से ही आपको यहाँ पर विकल्प नजर आते हैं, क्योंकि गेंदबाजी में ही आपको विकेट देते हुए नजर आए, बल्लेबाजी तो इनको मिलता नहीं है, डाउन the order नजर आते हैं, तो फिलहाल के लिए ले, ले लेते हैं क्योंकि काफी अच्छी गेंदबाजी की है, विकेट निकालते हुए नजर आए क्रिस ग्रीन। कैमरॉन ग्रीन मत समझ लीजिए इसको, ये क्रिस ग्रीन है, आपने बीबीएल में भी यहाँ पर team को लीड करते हुए देखा है इनको, अब सिडनी थंडर को लीड करते थे I guess, मुझे सही से याद नहीं है। लेकिन अब आते हैं ऑलराउंडर की तरफ, फेबियन एलन या फिर ज्यादा और कोई बेहतर ऑप्शन हो सकता है। आते हैं यहाँ पर विकेट कीपर में सेमार ब्रुक्स को बैक कर लेते हैं। अब मेरे पास विकल्प है चूंकि, तो मैं सेमार ब्रुक्स को बैक कर रहा हूं, और इसके अलावा भानुका राजपक्षा पिछले मुकाबले में तबाही मचाई थी इन्होंने, इनको बैक कर लेते हैं, कमाल की परफॉर्मेंसेज आई थी यहाँ पर सेकंड लास्ट गेम में, और गुआना अमेजोन वॉरियर्स के खिलाफ जब इन्होंने यहाँ पर छियासी की पारी खेल दी थी, तो इनको जरूर यहाँ पर बैक कर लेते हैं। काफी बढ़िया यहाँ पर सीजन जा रहा है इनका इन द एंड, क्योंकि यार शुरुआत में तो उतने ज्यादा मौके भी नहीं मिल रहे थे और ज्यादा कर, अच्छा कर भी नहीं रहे थे। कप्तान मैं बनाऊंगा आंख बंद करके यहाँ पे इमाद वसीम को, because number चार पे आएंगे नजर ये आपको बल्ले के साथ और गेंदबाजी में भी कमाल कर रहे हैं, तो इनको कप्तान बना लेते हैं। वाइस कप्तान के तौर पे अब आपकी मर्जी है, मैं तो आमिर के साथ जा रहा हूं क्योंकि आमिर कमाल की गेंदबाजी कर रहे हैं, मोहम्मद आमिर, और बढ़िया यहाँ पर काम करते हुए नजर आ रहे हैं, तो इनको बना लेते हैं वाइस कप्तान। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर team जो है एक ओवरव्यू डाल देते हैं इस team पे। विकेट कीपर के तौर पे हमने दो विकेट कीपर को बैक किया है, सेमार ब्रुक्स साथ में जॉनसन चार्ल्स। अगर आप चाहें तो सेमार ब्रुक्स को ड्रॉप करके किसी और बल्लेबाज को खिला सकते हैं, वो आपकी मर्जी है, लेकिन मैंने यहाँ पर दोनों को रखा है। बल्लेबाजों की तरफ आते हैं एलेक्स हेल्स, भानुका राजपक्सा, साथ में यहाँ पर ब्रैंडन किंग। ऑलराउंडर में मैंने तीन ऑलराउंडर को बैक किया है यहाँ पे रजा को, साथ में यहाँ पर इमाद वसीम और रोस्टन चेज को। आते हैं गेंदबाजों की तरफ मोहम्मद आमिर, क्रिस ग्रीन और साथ में यहाँ पर अल्जारी जोसेफ, तीनों ही अच्छे विकल्प। कप्तान हमने बना लिया है इमाद वसीम को, वाइस कप्तान बना लिया है मोहम्मद आमिर को। काफी बढ़िया यहाँ पर जो है ये दोनों विकल्प रहने वाले हैं। और इमाद वसीम को कप्तान जरूर बनाइएगा, चाहे आप ग्रैंड लीग खेल रहे हैं या फिर स्मॉल लीग, क्योंकि नंबर चार पे बल्लेबाजी कर रहे हैं। मैंने पहले ही कहा कि इस पे cpl में इतनी team भरोसा कर रही है इनकी आ, कि नंबर चार पे भेज रही है, इतनी तो team इनकी पाकिस्तान की भी भरोसा नहीं करती इनकी बल्लेबाजी पे, तो इसलिए इनको जरूर यहाँ पर कप्तान बना लीजिएगा, बढ़िया काम करते हुए नजर आ जाएंगे। बहरहाल अब फाइनल चेंजेस के लिए आपको क्या करना है, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ना है। टेलीग्राम चैनल का लिंक कहाँ मिलेगा, हमारे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा लिंक, साथ में आपको यहाँ पर जो है आ, इसी वीडियो के कॉमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ मिल जाएगा लिंक, उस लिंक पर क्लिक करके आप जुड़ सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल से भी और एंजॉय कर सकते हैं यहाँ पर आ, जो है team का। बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। अब मुझे इजाजत दीजिए, फिर मुलाकात होगी बहुत जल्द। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, बने रहिए team Cric Crak के साथ। This is Chandan Jha signing off, thank you.